तो Donald Trump जो हैं वो अमेरिकी चुनाव जीत गए हैं, राष्ट्रपति बनने वाले हैं। आ, ये कुछ एक अच्छी खबर, रोचक खबर मेरे जानकारी में आई तो मैंने कहा कि आपके साथ ज़रूर साझा करूँ। इसमें जो है कुछ टाइमलाइन जो है वो दिया हुआ है। टाइमलाइन जो है वो इस प्रकार से है कि जनवरी 20 2025 से जो है ट्रंप का जो है आधिकारिक कार्यकाल शुरू होगा राष्ट्रपति के रूप में। और उसके पहले जो है दिसंबर 11 को एक महत्वपूर्ण काम होने वाला है। उस दिन जो है, जो अमेरिकी चुनाव है उसका सर्टिफिकेशन होगा, यानी कि अमेरिकी चुनाव परिणामों का जो है वो सर्टिफिकेशन होगा, है ना। और इसके बाद जो है दिसंबर सत्रह को जो है, यानी कि जो मतलब दिसंबर ग्यारह को जो है ये माना जाएगा कि जो वोट वगैरह गिनती हुई है वो सही है और कहीं कोई विवाद की स्थिति नहीं है, कहीं कोई किसी ने कोई विवाद नहीं किया है, है ना। दिसंबर सत्रह को जो है ये जो इलेक्टोरल कॉलेज का जो है वोट होगा, है ना। और एक औपचारिक रूप से जो है जो इलेक्टोरल कॉलेज हैं जो कि 538 की संख्या में है, इनके जो है इनको एक साथ एक जगह पे इकट्ठा किया जाएगा और जो है ये जो है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के नाम पर अपनी सहमति जताएँगे, ठीक है। तो ये भी एक तरह का एक तरह का रिकॉर्ड जो है एक तरह का दर्ज करने वाला मामला है कि आधिकारिक रूप से जो है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति इन लोगों को चुना गया है। फिर आता है जनवरी 6, जो 2025 का जनवरी 6 है, जिसमें कि कांग्रेशनल सर्टिफिकेशन है। जो अमेरिका का संसद है उसको कांग्रेस कहते हैं, यूएस कांग्रेस। तो अमेरिका की संसद जो है वो भी जो है, जो हाल में चुनाव हुए हैं जिसमें ट्रंप जीते हैं, उनको सर्टिफाई करने का काम जो है संसद की ओर से होगा, है ना। तो जनवरी 6 जो है कांग्रेस जो है वो इस चुनाव को जो है वो सही बताएगी और चुनाव के जो नतीजे हैं उसकी घोषणा करेगी और इसको सर्टिफाई करेगी, है ना। तो ये भी एक महत्वपूर्ण दिन हो गया। और इसके बाद जो है जनवरी 20 आता है। जनवरी 20 को जो है वहाँ की भाषा में इनॉग्रेशन डे कहते हैं, यानी कि राष्ट्रपति का कार्यकाल शुरू हुआ तो इनॉग्रेशन डे हुआ, है ना। और इस इस दिन से जो है फिर सैंतालीसवें राष्ट्रपति के रूप में ट्रंप का कार्यकाल शुरू होगा, है ना। एक मजे की बात यह है कि हालाँकि अमेरिका दुनिया भर में सेकुलरिज्म की बात करता है, भारत और अमेरिका का खुद भी छवि जो है वो सेकुलर छवि बताई जाती है, लेकिन जो इसमें बात आती है वो ये कि इनॉग्रेशन डे के दिन, यानी कि जिस दिन राष्ट्रपति अपना कार्यभार शुरू करते हैं, अपना कार्यकाल शुरू करते हैं, उस दिन जो है वो सुबह में चर्च में जो है जो प्रार्थना होती है, उससे जो है बात शुरू होती है है ना? तो ये भी अपने आप में जैसे कि बाइडन के कार्यकाल के दौरान जो है सेंट मैथ्यूज कैथेड्रल में जो है जो है वहाँ पर मॉर्निंग प्रेयर्स हुए थे और उसके बाद जो है फिर उन्होंने बाइडन का कार्यकाल शुरू हुआ था, है ना? तो उसी तरह से ट्रंप भी जो जिस चर्च में जाते होंगे या जिस चर्च में उनके लिए प्रार्थना की जानी होगी वहाँ पर जो है ज़रूर प्रार्थना होगी मॉर्निंग में सुबह में जनवरी 20 को। फिर जो है उनका शपथ ग्रहण होगा जो कि दोपहर के आसपास होगा, जो अमेरिकी समय में, उसके बाद में इनॉग्रल परेड होगा, है ना? और उसके बाद में फिर जो है उम्मीद है कि जो जो राष्ट्रपति बाइडन है और उनकी जो उपराष्ट्रपति है कमला हैरिस, वो भी उपस्थित रहेंगी पूरे समारोह के दौरान। हालाँकि जब कटुता ज़्यादा होती है तो कई बार वो नहीं भी होते हैं शामिल, वो अलग अलग बात है। अब जो है एक जो समझने वाली बात है कि ट्रंप के जो जो कैबिनेट है उसके बारे में बात करते हैं, चूँकि उसमें जो है ये माना जा रहा है कि जो है कई हिंदू नाम हो सकते हैं, विवेक रामास्वामी का नाम है और तुलसी गैबर्ड का नाम है। तुलसी गैबर्ड भी जो है काफ़ी मदद की है ट्रंप की उनके चुनावी अभियान में। जबकि वो डेमोक्रेटिक पार्टी में हुआ करती थी, लेकिन क्लिंटन्स के साथ उनकी ज़्यादा जो है बनी नहीं और इसलिए जो है वो आखिरकार जो है उन्होंने पार्टी छोड़ दी और उसके बाद अब जो है वो ट्रंप के समर्थक बन गई हैं। तो अभी तक जो मालूमात हैं उसके हिसाब से जो सूसी वाइल्स करके हैं जिन्होंने की जो जो ट्रंप का जो चुनाव अभियान था उसकी पूरी रणनीति बनाने में जो है इनकी बहुत प्रमुख भूमिका मानी जाती है। इसको जो है चीफ ऑफ़ स्टाफ यानी कि सेना का चीफ ऑफ़ स्टाफ जो है इसके इस इस पद पर जो है जो है ट्रंप ने नियुक्त किया है। और ये बताया जा रहा है कि सूसी वाइल्स जो हैं ये पहली महिला हैं जो इस पद पर आएँगी। और अच्छा फिर एक और महत्वपूर्ण जो अपॉइंटमेंट है वो है US immigration and customs enforcement director है ना? तो ये जो है एक महत्वपूर्ण विषय है, चूँकि ट्रंप ने घुसपैठ को बहुत बड़ा मुद्दा बनाया है और दुनिया भी जानना चाहती है कि जितने लोग वहाँ पर अवैध रूप से रह रहे हैं अमेरिका में, उनके साथ क्या होने वाला है, किस तरह के नियम कानून होंगे, कैसे, किस प्रक्रिया के दौरान, किस प्रक्रिया से जो है पहचान होगी कि कौन अवैध है और क्या उनके साथ किया जाएगा और जो घुसपैठ होती है मेक्सिको के बॉर्डर से उसके बारे में जो है क्या होने वाला है उन सब पर जो है महत्वपूर्ण लोगों की नज़र है। तो इस हिसाब से जो है ये जो नियुक्ति है बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। तो टॉम होमन जो है बॉर्डर जार हैं। ये जो है ट्रंप के कार्यकाल में, ट्रंप के राष्ट्रपति के कार्यकाल में जो है यूएस इमिग्रेशन और कस्टम्स एनफोर्समेंट डायरेक्टर की भूमिका में होंगे टॉम होमन। टॉम होमन जो है वो अमेरिकी मीडिया में पहले भी जो है वो आ, उनको काफ़ी उनकी उनके बारे में रिपोर्टिंग हुई है। और ट्रंप के पिछले कार्यकाल में जो है कुछ ऐसे आरोप लगे थे कि जो अवैध रूप से अमेरिका में घुसे चले आ रहे हैं उनको डिस्करेज करने के लिए, उनको जो है हतोत्साहित करने के लिए जो है, जो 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 प्रक्रिया अपनाई जा रही है, उसमें बच्चों को परिवार से अलग कर दिया जा रहा है। इस तरह के आरोप लगे थे और इसके बारे में जो है हियरिंग भी हुई थी संसद में कि आप जानबूझ के ऐसा कर रहे हैं क्या कि बच्चों को परिवार से अलग कर दे रहे हैं, जिससे कि जो है परिवार जो है इस पीड़ा को सहन न कर पाए और वो जो है या तो वापस चला जाए या तो फिर वो घुसे ही ना। तो इसके बारे में जवाब देना पड़ा था टॉम होमैन को भी। तो टॉम होमैन को जो है ये महत्वपूर्ण पद दिया गया है। और अच्छा जो महत्वपूर्ण बात है वो ये कि जो विदेश मंत्री है वो कौन होगा, क्योंकि विदेश मंत्री जो है वो भारत के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है, बाकी दुनिया के लिहाज से भी बहुत महत्वपूर्ण होगा। तो अभी जो नाम चल रहा है, जो नाम चल रहा है वो नाम चल रहा है फ्लोरिडा के सेनेटर हैं मार्को रूबियो। मार्को रूबियो जो हैं, इनके बारे में कहा जा रहा है कि ट्रंप के कार्यकाल में जो है हो सकता है कि इनको विदेश मंत्री का पद मिले। तो अगर जो है मार्को रूबियो को पद मिलता है तो मार्को रूबियो के बारे में यह जानना चाहिए कि बाइडन प्रशासन के दौरान, यानी कि अभी जो कार्यकाल चल रहा है बाइडन का, इसी दौरान जो है पिछले जो है सत्र में, संसद के सत्र में मार्को रूबियो ने एक विधेयक लाए थे, एक विधेयक लाए थे। उसमें उन्होंने कहा था कि जैसे दूसरे नेटो एलाइज हैं, जैसे कि इसराइल है, जापान है, साउथ कोरिया है, उसी तर्ज पर जो है भारत को भी अपना डिफेंस पार्टनर माना जाए। और अगर भारत जो है अपनी तात्कालिक ज़रूरत के लिए रूस से कुछ सामान लेता भी है, कुछ खरीदारी करता भी है, तो उसको उसकी भी, उसका भी अधिकार होना चाहिए। लेकिन धीरे धीरे जो है अमेरिका की तरफ़ जो है भारत को जो है मोड़ने की कोशिश की जानी चाहिए। और इसके लिए जो है मैंने कि वो बहुत ही एक ऐसा ऐसा उन्होंने विधेयक पेश किया था कि भारत में चर्चा हुई थी, लेकिन भारत से ज़्यादा पाकिस्तान में चर्चा हुई थी उस विधेयक की। और तो ये माना जाना चाहिए कि मार्को रूबियो जो है वो भारत के मित्र हैं और अगर मार्को रूबियो बहुत जवान, एक बहुत यंग जो है पॉलिटिशियन है और पहले भी इनका नाम रहा है और विधेयक के साथ चर्चा में रहे हैं, और अगर वो अब विदेश मंत्री के रूप में सामने आते हैं तो भारत के लिए अच्छी खबर होगी, भारत में उनका काफी स्वागत किया जाएगा उनका, और ये एक अच्छी खबर हो सकती है। फिर जो बात आती है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के बाद में जो है आ, आ, जो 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 भारत के लिए जो है वो है रक्षा मंत्री। रक्षा मंत्री के रूप में डग बुर्गम है, इनका नाम चल रहा है, अभी कोई कंफर्म नहीं हुआ है। आ, लेकिन जो गृह मंत्री है, जो डायरेक्टर ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी है ना, जो गृह मंत्रालय का पद है, वो उसके बारे में जो है विवेक रामास्वामी का नाम जो है वो प्रमुखता से चल रहा है। यानी कि जो जो अमेरिका का गृह मंत्री का पद होगा वो जो है विवेक रामास्वामी के हिस्से आ सकता है। ये बहुत बड़ी बात है, है ना, ये बहुत बड़ा सम्मान होगा विवेक रामास्वामी के लिए। बहुत प्रखर वक्ता हैं, बहुत जबरदस्त उनका जो है बातचीत करने का तरीका है, सोचने समझने का तरीका है, और वो बिल्कुल लोगों को बांध के रखते हैं अपने साथ। ये कहीं ना कहीं उनका उनकी उनका व्यक्तित्व तो बहुत जबरदस्त है। तो ये जो है काफी नए लोगों को जो है मौका देने का विचार में है। डेविड वांस डेविड वांस जो हैं, जो उपराष्ट्रपति बनेंगे, उनकी पत्नी जो है वो भारत में आंध्रा मूल की हैं उषा चिलुकुरी। वो तो हिंदू हैं, ऐसा बताते हैं कि वो कन्वर्ट नहीं हुई हैं, वो हिंदू ही हैं और उनका पति जो है वो ईसाई है। तो इस हिसाब से भी जो है हिंदू वोट पाने में जो है काफ़ी मदद मिली होगी, ऐसा माना जाना चाहिए। तो ये जो है कुछ महत्वपूर्ण विषय है। बाकी जो अपॉइंटमेंट्स है उनमें बहुत सारा नाम दिया, लेकिन अपने काम का जो है वो माने जो भारत में जिसकी चर्चा होगी वैसे कम लोग हैं। तो ये जो है कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, मुझे लगा कि काफ़ी एक्सक्लूसिव टाइप की जानकारी है, तो मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए। अगर आपको रुचि हो तो इसको ज़रूर आप सुनिए और सहेज के रखिए। <laughs>